नमस्कार किसान साथियों, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। आज हम आए हुए हैं श्री परवेश त्यागी जी बरला में, मुजफ्फरनगर ज़िले में है, ये ऑन रोड है और यहाँ पर इनका बाग लग रहा है। उस पर मैंने अभी तक के अनुभव के अनुसार थोड़ी विभिन्न प्रक्रिया अपनाई है पौधे लगाने के बारे में, उसे मैं थोड़ा आपसे शेयर करूँगा। ये इस बाग में ये करीब ढाई एकड़ का खेत है इनका, और इसमें पंद्रह बाई पंद्रह पर हम अमरूद लगा रहे हैं और तीस बाई तीस पर लीची लगा रहे हैं। यानी एक लाइन में एक पेड़ छोड़कर लीची है और दूसरी लाइन में जो ये वाली लाइन है, ये देख रहे हैं आप यहाँ पर, इसमें पंद्रह बाई पंद्रह पर अमरूद है और इसमें लीची है। इसी तरह अगले में फिर लीची है और जो किनारे पर है वहाँ बीस फुट पर हमारा नींबू है, ये Sai sharbati और Phule sharbati. और दूसरी तरफ जो ये उत्तर की दिशा आप देख रहे हैं, इसमें कटहल है हमारा, जो साइड में है कटहल है और थोड़ा सा उसके आंवले के पेड़ भी हैं, इस प्रकार लगाए हैं। किसान साथियों, सबसे पहले मैंने इनको फरवरी में ये लगाना चाहते थे, मैंने इनको मना किया कि आप फरवरी में मत लगाइए, और मैंने उस टाइम मार्च में इनसे ढैंचा बुआया था। ढैंचा बोने के बाद में जब बड़ा हो गया, इन्होंने उसकी जुताई कर दी उसमें, और फिर हमने मिट्टी टेस्ट कराई। जो मिट्टी टेस्ट कराई, जो हमारे ग्रुप में मेघधनुष बायो फर्टिलाइज़र के संस्थापक हैं तुषार पटेल जी, उन्होंने कहा कि इस वर्ष इससे अच्छी रिपोर्ट मुझे किसी ज़मीन की नहीं मिली है। बहुत अच्छा कार्बन था, ईसी कंट्रोल थी, पीएच कंट्रोल था। तो जो छः महीने पीछे हुआ, तो उसमें मैंने इनको जो उस टाइम छोटे पौधे थे उनको इस प्रकार देखिए, ये दस बाई बारह की थैली में कर दिया था और ये पौधे अब इतने बड़े हो चुके हैं। जितनी ग्रोथ ये लेते उतने बड़े ही हैं, स्वयं हो चुके हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर इनका ये गड्ढे खुदवाए पंद्रह बाई पंद्रह पर, और गड्ढे खुदवा के उनमें एक हफ्ते की धूप लगवाई। धूप लगाने के बाद में जो मिट्टी थी उस मिट्टी में पाँच किलो वर्मी कंपोस्ट, एक किलो सरसों की खली और एक किलो हमने उसमें नहीं आधा किलो बोन मील, ये तीन चीज़ें मिलाई। और खाद में हमने इसमें <clears throat> ट्राइकोडर्मा और बवेरिया बसियाना, ये दो चीज़ हमने इसमें आ, मिलवा दी थी। मिलवाने के बाद गड्ढे भर दिए गए, और जब गड्ढे भर दिए गए तो उसके बाद हमने पानी दिया, क्योंकि तब तक बारिश नहीं हुई थी।
पानी देने के बाद में एक बारिश भी हो गई और गड्ढे थोड़ा नीचे बैठ कई जगह देखने के बाद में एक प्रयोग किया है और मुझे, मैंने पहले अपने खेत में किया था इसका प्रयोग।
किसान साथियों, ये मैंने
आप ये देखिए कि ये मिट्टी मैंने थोड़ी सी, जब गड्ढे नीचे बैठ गए तो साइड से थोड़ी थोड़ी मिट्टी लेकर इसको मैंने लगभग यहाँ पे चार इंच ऊपर करा दिया इसको। और ये चार इंच ऊपर कराने के बाद में इस तरह से ये देखिए सभी करते जा रहे हैं। इसके बाद में हम पौधे लगा रहे हैं। इसके क्या फ़ायदे होंगे? खेत छोटा है, ज़मीन अधिक नहीं है, ढाई एकड़ है, ड्रिप हम नहीं लगाना चाहते, ज़मीन अच्छी है, पानी की कमी नहीं है, तो हम इसमें फ्लड से पानी देंगे और फिर हम इसमें पौधों को कोई नुकसान नहीं होगा। आइए मैं थोड़ा दिखाता हूँ। ये लोग इस पर इस प्रकार से पौधे लगा रहे हैं। ये लीची का पौधा है, शाही लीची का, जो एन आर सी एल मुजफ्फराबाद से, मुजफ्फरपुर से आया है। ये देखिए, इस प्रकार ये पौधा ज़मीन से लगभग चार इंच ऊपर है और अब ग्राफ्ट देखोगे तो इसकी आठ इंच ऊपर ग्राफ्ट है। आइए मैं दिखाता हूँ किस प्रकार हम पौधा लगा रहे हैं। ये पौधा है और ये अब इसको लगाएगा। तो जो ये ऊपर मिट्टी चढ़ाई है हमने पास से, इसको थैली की जगह बनाएंगे। इस समय इस गड्ढे में जो हमने खाद और वो डाला है उसे लगभग पंद्रह दिन हो चुके हैं और इसमें पूरा जो हमारे बायो एजेंट हैं ट्राइकोडर्मा और बवेरिया बसियाना के, वो पूर्णतः एक्टिव हो चुके होंगे और पौधे में किसी भी फंगस, किसी भी किस्म की कोई बीमारी होने की कोई भी आशंका नहीं है। अब आप इसको देखिए, ये हमने गड्ढा कर लिया। अब हम ये पौधा है, ये पिंडी देखिए कितनी अच्छी है इसकी, और ये यहाँ पर लगा देंगे। हाँ बस बस। आइडिया ये है, थोड़ी थोड़ी ऊपर को, हाँ थोड़ी सी ऊपर को, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, बस रहने दो। आइडिया ये है कि जो ज़मीन है उससे कम से कम दो इंच ऊपर तक ये रहे, इसीलिए हमने ये बनाई है। और इसका फ़ायदा क्या होगा? इसका फ़ायदा ये होगा कि अब हम पौधे लगाने के बाद जब इसमें फ्लड करेंगे खेत में तो पानी तने के पास नहीं जाएगा और जितनी भी बारिश होगी कभी भी पानी तने के पास नहीं जाएगा। अधिकतर पानी, ये जो ऊंचाई है, ये यहाँ पर जो मेरा पैर रखा है ये लगभग चार इंच की है, तो यहाँ तक पानी रहेगा और तने के पास न जाने से जो शुरू में इसकी जड़ें हैं वो ख़राब नहीं होंगी। और इस प्रकार से ये प्रकार ये हम Plantation कर रहे हैं।
इस प्रकार
और इस बाग को मैं एक बार फिर आपके बाद में दिखाऊंगा, लगभग दो माह बाद, कि किस प्रकार है। तो फ्लड से कभी भी पौधा ख़राब नहीं होगा, बारिश ज़्यादा होगी तो भी नहीं होगा। ये मिट्टी धीरे धीरे बैठकर नीचे आ जाएगी। और जो ये ग्राफ्ट है, जो ये जुड़ी हुई है ग्राफ्ट जो है ना, तो हमारे पास इतना और आधार होगा कि धीरे धीरे बाद में हम इतनी मिट्टी चढ़ा देंगे। जब ये जुड़ जाएगी, पौधा बड़ा हो जाएगा एक साल बाद, तो मिट्टी चढ़ जाएगी और इससे पौधे को कभी भी नुकसान नहीं होगा। किसान साथियों, ये है मेरा एक अलग प्रयोग जो मैंने एक जगह और किया था और तब मैंने इनको बताया कि आप इस प्रकार से कराइए। और ये इस प्रकार मैं नए नए प्रयोग करता रहता हूँ, जिसमें मुझे सफलता भी मिली है और कभी-कभी विफलता भी मिलती है। जब मुझे सफलता मिल जाती है तभी मैं किसानों के यहाँ वो प्रयोग करने को देता हूँ। ऐसा ही एक प्रयोग मैंने इस बार कटिंग में किया है, उसके क्या परिणाम हुए ये मैं आपको बताऊंगा अगली वीडियो में। ये वीडियो आपको कैसा लगा अपने विचार अवश्य दें। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।